YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
सोलन में डॉक्टर यशवंत सिंह परमार बागवानी और वानिकी नौनी के डी आर ठाकुर में रोज गार्डन में रोज़ फेस्टिवल का आयोजन किया गया है और इस मौके पर विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर एस सी शर्मा ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की है। विश्वविद्यालय के फ्लोरिकल्चर विभाग में रोज़ गार्डन में गुलाब की करीबन 600 प्रजातियाँ महक रही हैं और इस मौके पर विभाग की ओर से फूलों की खेती करने वाले प्रगतिशील किसानों को प्रमाण पत्र भी बांटे गए हैं। फिलहाल विश्वविद्यालय की ओर से आम लोगों के लिए गार्डन को खोल दिया गया है ताकि लोग भी जो है फूलों की खेती को देख सके, इसका आनंद ले सके और जानकारी भी प्राप्त कर सके। तो आम लोगों के लिए भी जो है ये रोज़ गार्डन का जो नज़ारा है वो देखने के लिए खोल दिया गया है और यहाँ पर 600 के करीब जो है फूलों की प्रजातियाँ हैं, जिसको देखकर जो फूल प्रेमी हैं वो भी काफ़ी गदगद दिखाई दिए हैं। सभी ने जो है फूलों को नज़दीकी से देखकर इनका आनंद लेना चाहा, जानकारी भी प्राप्त की है और जो किसानों ने ये जो फूल की खेती की है उनको भी जो है प्रमाण पत्र बांटे गए हैं। उनकी भी काफ़ी तारीफ जो सामान्य लोग हैं वो भी करते हुए नजर आए हैं, क्योंकि अपने आप में जो नज़ारा है डी आर ठाकुर रोज़ गार्डन का वो काफ़ी बेहतरीन था।
सौ वैरायटीज़ हैं, पर सभी अपने आप में एक दूसरे से बढ़कर हैं और मुझे लगता है कि इतना लंबा और बड़ा कलेक्शन जो है शायद कहीं पर मैंने नहीं देखा है। जितने गार्डन्स और हमने देखे हैं इनके रोजेज़ वगैरह के, उसमें इंडिविजुअल बेड में एक वैरायटी लगी हुई है। यहाँ जब मैंने देखा तो मैंने मुझे लगा कि छः सात सौ बेड्स नहीं है। कुछ टिपिकल वैरायटीज़ हमें दिखी हैं जिसमें कुछ हमारे पिंक कलर के प्लांट्स हैं जिनमें ईडेबल बताई गई हैं, अच्छी वैरायटीज़ हैं। कुछ का फ्लावर साइज़ जो है वो छः सात इंच से ज़्यादा बड़ा है। बहुत खूबसूरत चीज़ें अपने आप में एक बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले नेचर का और सभी का मन मोह लेने लायक चीज़ें थी यहाँ पर।